So hey everyone, this is Sakina Ali और कैसे बच्चा पार्टी आप सभी लोग। तो आज आ चुके हैं हम our environment वाले चैप्टर के एक नेक्स्ट पार्ट में, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक आप लोग के लिए रहने वाला है। What do you mean by biosphere? अब यार एक जगह है बायो और एक जगह है स्फेयर, तो कुछ ना कुछ चीजें सुनी सुनी तो लग रही है, बट डिटेल में जानते हैं कि biosphere होता क्या है एंड क्या क्या इसके अंदर कुछ पार्ट्स होते हैं जिसको मिलके biosphere बना होता है। तो सभी चीजें आज हम लोग इसी वीडियो में जानने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा and without wasting our time हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So let's begin. चलिए बच्चा पार्टी, biosphere. अब देखो ये पूरे टर्मिनोलॉजी पर तुम लोग अगर जाओगे तो ये दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, बायो और दूसरा है स्फीयर। ठीक है, बायो की बात करूं तो बायो मतलब क्या दीदी? बायो मतलब लिविंग या फिर लाइफ। ठीक है, मतलब या कहीं जिंदगी बस रही हो, लिविंग लाइफ हो, लिविंग स्टाइल हो, ठीक है, तो वो बायो मतलब एक लाइफ। ठीक है, अब स्फीयर की बात करें तो दीदी ये तो आप मैथ्स पर ले चुके हो हमें, तो दीदी ये तो आप हमें मैथ्स पर ले जा चुके हो, स्फीयर, सर्कल, रेक्टेंगुलर, ये सारी चीज़ें। हाँ, वही वाला स्फीयर के जो एक तरीके का एक गोला है मेरे पास, क्या है, एक गोला है मेरे पास, वही स्फीयर की आज हम लोग बात करने वाले हैं। अब मेनली यार biosphere किसी तीन चीज़ों से मिलकर हमारा यहाँ बना हुआ होता है। अब कौन सी तीन चीज़ें ऐसी होती हैं, तो यार biosphere में मेरे पास होता है एक तो लिथोस्फीयर, एक होता है हाइड्रोस्फीयर एंड तीसरा मेरे पास होता है एटमॉस्फेयर। ये चीज़ें तुम लोग ने ऑलरेडी क्लास एट्थ में सुनी होगी, है ना, एंड बहुत सारे बच्चे इससे ऑलरेडी नोन होंगे या फैमिलियर होंगे इन चीज़ों से। अब जब मैं बात कर रही हूँ हाइड्रोस्फीयर की, ठीक है, मैंने बोला हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रोस्फीयर से मतलब हमारे लैंड का, हमारे अर्थ का वो पार्ट जहाँ पूरा पानी ही पानी हो, जैसे रिवर हो गई, लेक हो गए, पॉन्ड्स हो गए, ओशियंस हो गए, तो ये सभी जो हमारे इंटायर ये कवर कर रहा है ना एरिया, ये क्या होंगे हमारे हाइड्रोस्फीयर, जहाँ पानी ही पानी हो, ठीक है, वाटर ही वाटर हो, वहाँ सभी क्या होंगे हाइड्रोस्फीयर। ठीक है, तो दीदी एक टर्म तो समझ में आ गई हमें। What do you mean by lithosphere? वापस ये भी स्फीयर ही है एक, ठीक है। अब स्फीयर है, इसका मतलब यहाँ क्या हो गया कि एक ऐसा लैंड, अब हम लैंड पर आते हैं, अभी हम लोग ने पानी की बात करी, अब जितने भी हमारे लैंड वाले एरिया है ना, कि जहाँ फॉरेस्ट है, हमारे ग्रासलैंड्स है, सभी लैंड वाले जितनी भी एरिया, इनफैक्ट हम खुद ही लैंड पर रहते हैं, तो जितना भी लैंड एरिया कवर कर रहा है हमारा अर्थ, वो सभी क्या हो जाएगा हमारे लिए लिथोस्फीयर हो जाएगा। सो दीदी what do you mean by atmosphere? Atmosphere भी तो यही है। नहीं बच्चा बाटी, एटमॉस्फेयर मतलब क्या, जितनी भी गैसेस हमारी जहाँ ट्रेवल हो रही है, एक्सचेंज हो रही है, तो उन सभी चीज़ों को हम क्या बोलेंगे, एटमॉस्फेयर। कौन कौन सी गैसेस, जैसे सी ओ टू बोल लो, ओ टू बोल लो, एन ओ टू बोल लो, ठीक है, एन टू बोल लो, तो ये सभी गैसेस हमारे एटमॉस्फेयर में है। तो जहाँ गैसेस हमारी, मतलब एयर, सीधी सी बात अगर करें तो एटमॉस्फेयर में जहाँ जहाँ एयर है हमारे, जितनी गैसेस है वो सभी हमारा जो पार्ट कवर हो रहा है वो है हमारा एटमॉस्फेयर। तो तुम लोग बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हो, यहाँ एक डायग्राम दिया गया है। अब देखो ये तीनों चीजें मिलकर हमारा क्या बना रहा होता है, biosphere. अब देखो यार, कहीं ना कहीं हम लोग सभी चीज़ों पर डिपेंडेंट है। हम लोग पानी पर भी डिपेंडेंट है, है ना, हम लोग एयर पर भी डिपेंडेंट है। अगर हम लोग ऑक्सीजन नहीं लेंगे तो हम कैसे जिएंगे, सांस कैसे लेंगे, ठीक है। तो ऑक्सीजन और सी ओ टू का हमारे अंदर चलता रहता है। हम लोग सी ओ टू एक्सहेल करते हैं और इनहेल करने के टाइम पे हम ओ टू इनहेल करते हैं, ठीक है। तो अब तुम लोग ने समझ गए कि एटमॉस्फेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। बात करें अगर हम हाइड्रोस्फीयर की, तो पानी के बिना तो हम जिंदा रह ही नहीं सकते। Water is so essential for us, तो वाटर मतलब हाइड्रोस्फीयर अगेन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये तीनों फैक्टर्स आपस में इंपॉर्टेंट है और एक लिविंग लाइफ बनाते हैं जिससे कि कोई भी इंसान अच्छे तरीके से सर्वाइव कर सके, उसको बोलते हैं हम biosphere, ठीक है। ये तीनों टर्मिनोलॉजी अलग अलग है, तीनों का मतलब अलग अलग है। हाइड्रोस्फीयर मतलब जितना भी हमारा वाटर वाला पार्ट होता है, वाटर वाला एरिया होता है, उसको हम बोलते हैं हाइड्रोस्फीयर। देन एटमॉस्फेयर, जितनी भी हमारी एयर है, गैसेस ट्रेवल हो रही है हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे अर्थ में, वो सभी क्या होता है, एटमॉस्फेयर। एंड जितने भी लैंड वाले एरिया है हमारे, वो लैंड वाले एरिया को हम लोग यहाँ बोलते हैं लिथोस्फीयर। तो इस डायग्राम से तुम लोग को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा कि ये पूरी चीजें मिलकर बनती है हमारी biosphere. देखो यहाँ दिख रहा है हमें एक रिवर दिख रही है जिसमें फिश है, हमारा ऑक्टोपस है एंड डिफरेंट डिफरेंट आप लोग के जो प्लांट्स होते हैं, ठीक है, कैक्टस वगैरह, तो ये हाइड्रोस्फीयर बना रहा है। जो वाटर वाला पार्ट है दैट इज हाइड्रोस्फीयर। अगर मैं बात करूँ लैंड वाले पार्ट की या अर्थ, जितनी भी हमारी पूरी अर्थ है, ठीक है, अब पानी को छोड़ के अर्थ ही बची है ना, तो वो क्या हो जाएगा, हमारा लिथोस्फीयर हो जाएगा। अब बाकी अगर ऊपर की बात करें तो सभी जगह एयर ही एयर है, है ना, सो ये क्या हो जाएगा मेरा एटमॉस्फेयर। एंड तीनों को कंबाइनली मिलाएंगे तो मेरे पास हो जाएगा biosphere. So biosphere is nothing but a combination of hydrosphere, lithosphere and atmosphere. So I hope बच्चा पार्टी ये टॉपिक आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो। एंड अगर अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो तो अपनी प्यारी सी दीदी के लिए एक प्यारा सा कमेंट आप सभी लोग का बनता है। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बिकॉज इसी तरीके के इंटरेस्टिंग एंड मजेदार वीडियोस मैं आप लोगों के लिए यहीं इसी चैनल पर आती रहती हूँ। Till then keep learning. This is your educator Sakina Ali signing off.